Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, अपने प्यार की खातिर, adil khan की खातिर अपने धर्म को यानी कि हिंदू धर्म को हमेशा हमेशा के लिए rakhi sawant ने छोड़ दिया और निकाह करके islam धर्म को राखी ने कबूल किया। लेकिन दोस्तों, खबर सामने है कि राखी के नए धर्म को कबूल करने पर फैंस उन्हें लगातार गालियां दे रहे हैं और उनका जमकर इंडस्ट्री में हो रहा है बॉयकॉट। एक तरफ जहां फिल्मी सितारे उन्हें शादी पर ढेरों बधाइयां दे रहे हैं, तो वहीं खबर सामने आई है कि आदिल ने शादी के कुछ ही महीनों में एक दूसरी गर्लफ्रेंड बना ली थी। उनका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा था और वो कॉन्टेस्टेंट bigg boss Marathi में शामिल थी, जिसका हिस्सा खुद rakhi sawant भी थी। दोस्तों, ऐसे में बड़ी खबर सामने आई है कि आखिर क्यों rakhi sawant ने इस तरह से अपना नाम बदला और अपने धर्म को भी adil khan के लिए बदल लिया। क्या है ये पूरी खबर, बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से। लेकिन उससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। वेल दोस्तों, सात महीने पहले rakhi sawant ने adil khan से एक इंटीमेट निकाह सेरेमनी में कर ली थी शादी, या फिर बोला जाए कि उन्होंने निकाह करके आदिल को अपने शौहर के रूप में कबूल कर लिया था। ऐसे में दोस्तों, फैंस लगातार उन्हें इस बात के लिए तो ट्रोल कर ही रहे थे, लेकिन एक और बड़ी अपडेट सामने आई, जिसके बाद से ही लगातार इंडस्ट्री में rakhi sawant का बॉयकॉट हो, इसके लिए फैंस डिमांड कर रहे हैं। वेल, आपको बता दें कि rakhi sawant ने ना सिर्फ islam धर्म को कबूल किया, बल्कि उन्होंने अपना नाम बदल के rakhi sawant से खुद को फातिमा कर लिया है। जी हाँ, राखी का नया इस्लामिक नाम है फातिमा खान। ऐसे में एक तरफ जहां राखी की शादी की खबरें वायरल हो रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ आदिल इस बात से साफ तौर से इनकार कर रहे हैं। एक इंटरव्यू के दौरान राखी भी इस बात को लेकर रोती हुई नजर आई कि अगर वो मुझसे प्यार करता है तो शादी की खबरों पर इनकार क्यों कर रहा है। वेल, किस बात पे कितनी सच्चाई है ये बात अब खुद rakhi sawant ही बता सकती हैं। हम आप क्या कहेंगे, हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।